प्यारे बच्चों, हिंदी व्याकरण में आज हम कारक के भेद पढ़ेंगे। कारक के आठ भेद होते हैं। पिछली बार बच्चों हमने कारक की परिभाषा याद की थी कि कारक क्या हैं। कारक भी एक तरह के शब्द होते हैं। ऐसे शब्द हैं जो कि वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम शब्द का क्रिया के साथ संबंध बताते हैं या वाक्य में दूसरे शब्दों के साथ संबंध प्रकट करते हैं। यानी कारक का अर्थ क्या हुआ कि कारक एक तरह के ऐसे शब्द हैं जो कि वाक्य के अंदर दो शब्दों में संबंध प्रकट करते हैं या क्रिया के साथ संबंध बताते हैं। यानी संबंध बताने वाले शब्द हैं। कारक कोई और चीज़ नहीं बल्कि ऐसे शब्द हैं जिससे वाक्य की जो क्रिया है वो पूरी होती है, उसका अर्थ स्पष्ट होता है और उसका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से जाना जाता है। अब जो कारक हैं बच्चों, वो वाक्य में अपने चिन्ह के साथ प्रयोग होते हैं, जिन्हें परसर्ग या विभक्ति चिन्ह कहते हैं। तो आज हम इन कारक के नाम और इनके विभक्ति चिन्ह याद करना सीखेंगे कि कारक के आठ भेद हैं: कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। ये कर्ता, ये कारक के आठ भेद हैं, तो सभी के नाम के आगे कारक लग जाएगा कि कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, इस तरह से इनको पढ़ा जाए। अब साथ में हमें इनके परसर्ग यानी विभक्ति चिन्ह को भी याद रखना है, क्योंकि वाक्य के अंदर बच्चों ये विभक्ति चिन्ह के नाम से ही, यानी इन चिन्हों के आधार पर, इन चिन्हों से ही इनकी पहचान की जाती है। आपको इसी पहचान को याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मैं आपको आज एक आसान तरीका बताता हूँ इन विभक्ति चिन्हों को याद करने का, जिससे आप वाक्य में इनकी पहचान कर पाएंगे। आइए सीखते हैं कैसे याद करना है। आपको कारक के नाम के साथ इनको पढ़ना है दो या तीन बार कम से कम, तब आपको ये याद होंगे। देखिए ऐसे कि कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से संबंध का के की अधिकरण में पर संबोधन हे अरे। क्योंकि कई कारक के बच्चों दो ही विभक्ति चिन्ह हैं, जैसे करण के से या के द्वारा, संप्रदान के लिए या को, संबंध में तीन है का, के या की, अधिकरण में और पर, संबोधन के हैं हे और अरे।
तो इनको याद करने का यही तरीका है बच्चों कि इनको एक साथ पढ़ा जाए कि कर्ता ने कर्म को करण से या के द्वारा संप्रदान के लिए या को अपादान से संबंध का के की अधिकरण में पर संबोधन हे अरे। तो इस तरीके से आप कारक के नाम के साथ विभक्ति चिन्ह याद कर पाएँगे और फिर इनके वाक्य में आसानी से पहचान भी पाएँगे कि जिस शब्द के आगे ने लगा होगा वो हमारा कर्ता कारक शब्द है, जिसके आगे को लगा होगा वो हमारा कर्म कारक है, जिसके आगे से लगा हुआ है वो हमारा करण कारक बन जाएगा, जिसके आगे के लिए या फिर लिए लगा है वो संप्रदान बन जाएगा, जिसके आगे से लगा है वो जैसे छत है, छत यहाँ अपादान कारक है। रचित के आगे का लगा हुआ तो रचित का भाई से या नवीन नवीन नवीत रचित का भाई है तो रचित का नवीन के साथ संबंध प्रकट होता है। में चिन्ह से हमें पता लगता है कि अलमारी अधिकरण कारक है। हे प्रभु, हे शब्द से पता लगता है कि संबोधन कारक का प्रयोग किया गया है। तो इस तरह से बच्चों इन चिन्हों से ही हम कारक की पहचान कर पाएँगे। तो आज का काम क्या है आपका कि आप कारक के नाम, कारक के जो भेद हैं इनके नाम के साथ विभक्ति चिन्ह का नाम पढ़ें और इन्हें याद करें। कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए को अपादान से संबंध का के की अधिकरण में पर संबोधन हे अरे। तो इस तरह से आप इनको सीरीज में याद कर पाएँगे। आपको ये दो कॉलम अपनी नोटबुक में भी बना सकते हैं इनको पहले और फिर इन्हें याद कर सकते हैं। ये आपको अगली क्लासों में भी काम आएँगे क्योंकि हिंदी व्याकरण जो है बच्चों वो कभी नहीं बदलती। जब से हिंदी बनी है तब से यही हिंदी व्याकरण चल रही है। ये आपको आने वाली क्लासेस में भी सहायता करेंगे। इनके बारे में डिटेल में हम अगली बार पढ़ेंगे। आज आप इनके नाम और साथ में विभक्ति चिन्ह अवश्य याद करें। अच्छा बच्चों, धन्यवाद।